फ्रेंड्स, आलू दम तो आपने बहुत खाया होगा, पर आलू दम पुलाव कभी खाया है क्या? और उसके साथ खीरे का मज़ेदार रायता अगर नहीं खाया है तो चलिए आज बनाते हैं आलू दम पुलाव। बनाना बहुत ही सिंपल है, लेकिन टेस्ट बहुत ही मज़ेदार। तो चलिए आज की जो हमारी रेसिपी है बनाना शुरू करते हैं। तो आलू दम पुलाव बनाने के लिए पहले हम पुलाव वाले राइस को अच्छे से धो लेंगे। तो मैं यहाँ एक कप पुलाव वाला चावल ले रही हूँ और इसे हम अच्छे से दो से तीन पानी धो लेंगे, जिसमें डस्ट वगैरह जो भी है निकल जाए। तो यहाँ पे मैंने चावल को धो लिया है। अब हम इसे साइड में रखेंगे और यहाँ पे मैंने छोटे साइज़ के आलू लिए हैं छः, जिसे मैंने छील कर और इसे पानी में भिगा कर रखा था। आलू को अगर पानी में भिगा के ना रखे तो वो काला पड़ जाता है। अब हम इस तरह से फॉक की सहायता से आलू को प्रिक कर लेंगे। इससे क्या होगा कि जब हम आलू पकाएंगे तो आलू में जो मसाले हैं अंदर तक अब्जॉर्ब करेंगे। तो एक एक करके हमें सभी आलू को प्रिक कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने सभी आलू को प्रिक कर लिया है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो आज पुलाव को हम कुकर में या कढ़ाई में नहीं, डायरेक्ट पतीले में बनाएंगे। तो मैं पतीले में ले रही हूँ तीन बड़े चम्मच ऑयल और पहले हम आलू को फ्राई कर लेंगे। आलू को हम चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेना है। तो आप देख सकते हैं आलू जो है फ्राई हो चुका है। अब मैं इसे निकाल ले रही हूँ और बचे हुए ऑयल में हम ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच जीरा, तीन लौंग, तीन काली मिर्च और एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, एक तेज़पत्ता, दो सूखी हुई लाल मिर्च और दो छोटी इलायची। मसाले को थोड़ा सा चलाते हुए चटकने देंगे। और यहाँ पे मैंने लिया है दो मीडियम साइज़ के प्याज, जिसे मैंने बारीक काट लिया है। प्याज को चलाते हुए थोड़ा सॉफ्ट होने तक हम भून लेंगे। तो प्याज जो है सॉफ्ट हो चुका है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक शिमला मिर्च, जिसे मैंने थोड़े से बड़े बड़े पीसेस में काट लिए हैं और इसके साथ मैंने एक गाजर को भी ले लिया है। साथ में दो मीडियम साइज के टमाटर। अच्छे से चलाते हुए सब्जियों को सॉफ्ट होने तक दो से तीन मिनट के लिए भूनना है। आप चाहें तो सिर्फ आलू दम में आलू ऐड करके भी बना सकते हैं, लेकिन मेरे पास शिमला मिर्च और गाजर पड़ी थी तो मैंने वेजिटेबल्स ऐड कर लिए। अब इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक छोटी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। मसाले को चलाते हुए हम दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पे भूनेंगे, जिससे मसाले जो है अच्छी तरह से भून जाएं। तो यहाँ पे मैंने मसाले को दो से तीन मिनट तक भून लिया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो बड़े चम्मच पानी और तीन बड़े चम्मच दही को मैंने फेंट के ले लिया है। इस तरह से पहले पानी ऐड कर लेंगे थोड़ा सा, तो दही फटने का कोई चांस नहीं रहता है। अच्छे से चलाते हुए हम तीन से चार मिनट तक दही वाले मसाले को भूनेंगे, जब तक कि इसमें से ऑयल ना आने लगे। तो आप देख सकते हैं मसाले को मैंने अच्छे से भून लिया है और किस तरह से ऑयल ऊपर आ गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच बिरयानी मसाला। यहाँ पे मैंने चार से पाँच हरी मिर्च को काट के ले लिया है। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे और साथ में हम इसमें ऐड कर लेंगे जो हमने आलू को फ्राई करके रखा है। और आलू को भी मसाले के साथ हम दो मिनट तक चलाते हुए भून लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सभी मसाले को अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पे एक कप चावल मैंने लिया था, उसी कप से मैं अढ़ाई कप पानी ऐड कर ले रही हूँ और अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे और एक उबाल आने का हम वेट करेंगे। तो पानी में जो है एक उबाल आ गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने चावल धो के रखे थे। अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे और इसे हम हाई फ्लेम पे तब तक पकाएंगे खुले में जब तक कि चावल और पानी जो है एक बराबर ना हो जाए। तो यहाँ पे मैंने दो से तीन मिनट तक पका लिया है। अब चावल और पानी जो है बराबर हो गया है और चावल जो है पहले से काफ़ी फूल चुके हैं। तो जब इस तरह से चावल और पानी एकदम बराबर हो जाए तब हम गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे और इसे कवर करके सात से आठ मिनट के लिए पका लेंगे। आप चाहें तो बीच में चेक भी कर सकते हैं। तो ये हमारे जो मज़ेदार आलू दम पुलाव है बन के तैयार हो गया है। एकदम खिले खिले पुलाव बने हैं और आलू भी बिल्कुल अच्छे से पक चुका है। गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और हम फटाफट से रायता बनाएंगे। मैंने यहाँ आधा कप दही लिया है, चौथाई कप मैंने खीरे को बारीक काट के ले लिया है, छोटी चौथाई चम्मच हम सफ़ेद नमक और छोटी चौथाई चम्मच काला नमक ऐड करेंगे, दो पिंच काली मिर्च और दो से तीन पिंच भुना हुआ जीरा पाउडर अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे। तो ये हमारा जो रायता है बनके तैयार हो गया है। अब हम फटाफट से पुलाव को सर्व करेंगे। तो आप देख सकते हैं एकदम खिले खिले हमारे आलू दम पुलाव जो है बनके तैयार हैं। इसके साथ खीरे का रायता और भुना हुआ पापड़। तो फ्रेंड्स, ये जो हमारी रेसिपी है बहुत ही मज़ेदार है। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करें और हमारी रेसिपी आपको कैसी लगती है हमें कमेंट करके बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें।